bolliwood अभिनेता ऋषि कपूर का निधन गुरुवार को हो गया। वह सड़सठ साल के थे। उनके निधन की जानकारी अमिताभ बच्चन ने दी। ट्वीट करके दिया कि अमेरिका में कैंसर के उपचार कराने के बाद पिछले साल सितंबर में भारत लौटे अभिनेता ऋषि कपूर का स्वास्थ्य खराब होने के कारण वे पिछले कुछ दिनों से मुंबई के एच एन रिलायंस अस्पताल में भर्ती थे। ऋषि कपूर के बड़े भाई रणधीर कपूर ने यह जानकारी दी थी। हिंदी सिनेमा के लिए अप्रैल के महीने का आखिरी दिन काले दिनों की तरह आए हैं। बुधवार के एक्टर इरफान खान के इस दुनिया से आखिरी सांस लेने की और गुरुवार को बॉलीवुड एक्टर के मशहूर एक्टर ऋषि कपूर ने भी कैंसर के चलते मुंबई के अस्पताल में दम तोड़ दिया। वो पिछले कुछ दिनों से तबीयत खराब होने के चलते मुंबई के एच एन रिलायंस अस्पताल में भर्ती थे। यहाँ उनकी पत्नी नीतू उनके साथ बनी हुई थी। हॉस्पिटल में मिली जानकारी के मुताबिक ऋषि कपूर और के कैंसर संबंधित समस्या के चलते अस्पताल में भर्ती कराया गया था, जहां उन्हें आईसीयू में रखा गया था। उन्हें बार-बार वेंटिलेटर की भी ज़रूरत पड़ी थी। अमिताभ बच्चन ऋषि कपूर के साथ कई फिल्मों में काम कर चुके थे। बॉलीवुड के महानायक अमिताभ बच्चन ने गुरुवार सुबह करीब नौ बजकर बत्तीस मिनट पर ट्वीट कर उनके दुनिया छोड़ने की खबर दी। अमिताभ ने लिखा, वो चले गए, ऋषि कपूर चले गए, अभी उनका निधन हो गया, मैं तबाह हो गया हूँ। ट्वीट में बताया। ऋषि कपूर अमिताभ बच्चन काफ़ी करीबी थे। दोनों सत्तर और अस्सी के दशक में एक साथ कभी कभी अजूबा और कुली और अमर अकबर एंथोनी जैसे फिल्मों में काम किया था।
तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा वीडियो को ज़रूर लाइक करें और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस कीजिए। जैसे वीडियो डालेंगे सबसे पहले आपके पास पहुंचेगा।